तांत्रिकों की देवी तारा माता को हिंदू और बौध दोनों ही धर्मों में पूजा जाता है तिबती बौध धर्म के लिए भी हिंदू धर्म की देवी तारा का काफी महत्व है नौरात्री में माता तारा की पूजा और साधना करना बहुत ही पुन्य और फलदाई और जीवन को पलटने वाला माना जाता है तो आईए जानते हैं माता तारा की बारे में दस महत पूर्ण बते माता सती की बहन सती माता नहीं पारवती के रूप में दूसरा जन्म लिया था माता सती राजा दच की पुत्री थी राजा दच की और भी पुत्रिया थी जिसमें से एक का नाम तारा था इस मान से माता तारा माता सती की बहन मानी जाती है तारने वाली माता माता तारा एक महान देवी हैं जिनकी पूजा हिंदू और बौध दोनों ही धर्मों में की जाती है तारने वाली माता होने के कारण माता को माता तारा कहा जाता है तांत्रिकों की प्रमुख देवी है माता तारा माता तारा को तांत्रिकों की देवी माना जाता है तांत्रिक साधना करने वाले मातातारा के भक्त होते है नौमी के दिन होती है साधना चैत्रमास की नौमी तिथी और सुकल पक्ष के दिन मातातारा रूपी देवी की साधना करना तंत्र साधना के लिए सर्व सिध्धिकारक माना जाता है सत्रूओं का नास करने वाली देवी माता तारा को सत्रूओं का नास करने वाली सौंदार्य, रूप, एस्वर्य, आर्थिक उन्नती, भोगदान और मुख्ष प्रदान करने वाली माना जाता है हर मनुकामना करती है पूर्ण जो भी साधक या भक्त माता की मन से प्राठना करता है उसकी कैसी भी मनों काम ना हो वा ततकाल रूप से पूर्ड हो जाती है तांत्रिक पीठ तारा पीठ में देवी सती के नेत्र गिरे थे इसलिए इस इस्थान को नयन तारा भी कहा जाता है या पीठ पस्चिम बंगाल के बीर भूम जिले में इस्थित है इसलिए या इस्थान तारा पीठ के नाम से बिख्यात है रिसी बसिष्ट ने भी की थी साधना प्राचीन काल में महरसी वसिष्ट ने इस स्थान पर देवी तारा की उपासना करके सिध्या प्राप्त की थी इस मंदिर में वामा खेपा नामक एक साधक ने भी देवी तारा की साधना करके उनसे सिध्या हासिल की थी तारा देवी का दूसरा प्रमुख मंदिर तारा देवी का एक दूसरा प्रमुख मंदिर हिमांचल प्रदेश की राजधानी सिमला से लगभक 13 किलो मिटर दूर इस्थित सोधी में है देवी तारा को समर्पितिया मंदिर तारा परवत पर बना हुआ है भगवती तारा के तीन सुरूफ हैं तारा एक जटा और निल सरस्वती